हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल logicpathshala में। मैं हूं हिमानी चौहान और आज आपके लिए लेके आई हूं Important Current Affairs 2022। फ्रेंड्स, यहां पर हम ना current affairs को रिवाइज करेंगे और ये जो current affairs हैं ये आपके 2022 के हैं। सो मिक्स current affairs होंगे। आपके SSC एग्ज़ाम्स हो, चाहे Railway का एग्ज़ाम हो, चाहे कोई भी स्टेट एग्ज़ाम आपका हो, उन सभी एग्ज़ाम में ये आपको काफ़ी मदद करेंगे। तो इस वीडियो का PDF मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगी और ये current affairs बहुत इंपॉर्टेंट है, तो गाइस इसको ज़रूर देखिएगा और ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लेके आती रहूँगी। तो चलिए अब बिना देरी से शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। तो आप लोग भी अपने क्वेश्चन के आंसर साथ साथ में लगाते चलिए, इससे आपका भी बहुत अच्छे से रिवीजन हो सकेगा। चल चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। Who has become the youngest president of Chile? तो चिली देश के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने हैं? I hope so इसका आंसर आप सभी को ज़रूर पता होगा। तो right answer is Gabriel Boric. तो गैब्रियल बोरिक जो है देखिए चिली देश के 36 नंबर के ये कौन बने हैं? प्रेसिडेंट बने हैं, ये भी हमें ध्यान रखना है। और चिली कंट्री की बात करते हैं तो ये साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट पे लोकेटेड है। इसकी कैपिटल है सेंटियागो, करेंसी है यहाँ की पेसो और प्रेसिडेंट कौन बने हैं? Gabriel Boric. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Who has been appointed as a new chairman and managing director of Oil India Limited? Friends, जिस क्वेश्चन में थोड़ा एक्सप्लेनेशन का पार्ट होगा मैं आपको अच्छे से समझाती रहूँगी, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन आपको डायरेक्टली ही ध्यान रखनी है। जैसे अपॉइंटमेंट है तो आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए कि ऑयल इंडिया लिमिटेड के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बने हैं, तो उनका नेम है रणजीत रथ। अब देखो मैं आपको याद भी करा देती हूँ। देखिए ऑयल से आपको याद होगा, जैसे मान लीजिए कहीं ऑयल गिरा हुआ होता है और जैसे हम उस पर पैर रखते हैं तो हमारा पैर क्या होता है, एकदम स्लिप हो जाता है, मतलब हम एकदम रन करने लगते हैं। तो रन से हमारा क्या हो गया, रणजीत रथ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which player has won the men single title in the badminton tournament German Open Super 300? तो इसमें हमें बताना है कि ये जो टूर्नामेंट हुआ है इसमें मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता है। आंसर है थाईलैंड के प्लेयर हैं कुनलावुत विदिदरसान, जिन्होंने मेन सिंगल का जो है वो इसमें टाइटल जीता है। और इसमें इन्होंने डिफीट किसे किया था, याद रखिएगा भारत के लक्ष्य सेन को इन्होंने इसमें डिफीट किया। तो आप देख सकते हैं defeated Indian player Lakshya Sen with the German Open Super 300 title. Next question है, when is International Day of Mathematics 2022 celebrated? तो फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्रीय जो गणित दिवस है ये कब मनाया जाता है? सही आंसर है 14 मार्च। इसे देखिए पाई डे के नाम से भी जानते हैं, पाई डे, इसको भी से भी पूछ सकते हैं आप लोगों से। और इस दिन मैथमेटिक्स की क्या क्या रोल है हमारी लाइफ में या कैसे हम अपनी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव कर सकते हैं, इसके बारे में हाईलाइट किया जाता है। और थीम तो देखिए वेरी इंपॉर्टेंट थीम है इसकी, मैथमेटिक्स इंटीग्रेशन।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन हमारा, which state or UT has launched the online portal My Electric Vehicle to ease the process of procuring electric auto rickshaws? यानी इलेक्ट्रिक ऑटो रिक्शा की खरीद की प्रक्रिया को आसान बनाने के लिए किसने माई ईवी नाम से एक पोर्टल को लॉन्च किया है? सही आंसर हो जाएगा दिल्ली। तो दिल्ली ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। अब इसकी हेल्प से देखिए क्या होगा कि अगर कोई भी कस्टमर हैं जो कि ई रिक्शास को ख़रीदना चाहते हैं तो दिल्ली गवर्नमेंट जो है वो उनको यहाँ पे एक तरीके से मदद प्रोवाइड करेंगी और इसकी वजह से वो पच्चीस हज़ार रुपये से तीस हज़ार के रूप बीच में उनको एक सब्सिडी रेट भी दिया जाएगा, जिससे कि वो आसानी से इन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को ख़रीद सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has become the fastest batsman to score the fastest fifty in the history of Indian test cricket? भारतीय टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में देखिए इन्होंने सबसे तेज़ जो है वो पचास रन बनाए हैं और इनका नाम है ऋषभ पंत। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में मैच हो रहा था, पिंक बॉल टेस्ट मैच, उसी दौरान ऋषभ पंत ने जो है यहाँ पर 28 बॉलों में कितने रन बना दिए? 50 बना दिए। और, और जो पुराना रिकॉर्ड था, पुराना रिकॉर्ड था कपिल देव जी के नाम पे, उनके रिकॉर्ड को उन्होंने ब्रेक किया, क्योंकि कपिल देव जी ने ना 30 बॉल में बनाए थे 50 रन और ऋषभ पंत ने 28 बॉलों में बना दिए 50 रन। अगला क्वेश्चन है, which Indian airport has been awarded the award for the best airport in the Asia Pacific region for the fourth consecutive time? यानी लगातार चौथे साल में एशिया पैसिफिक रीजन में सबसे बेस्ट एयरपोर्ट का जो अवार्ड है ये किसे मिला है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। ये लगातार चौथी बार जो है वो इसमें टॉप पे रहा। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने खेल महाकुंभ का उद्घाटन कहाँ पे किया? सही आंसर है गुजरात अहमदाबाद में। तो मोदी जी के द्वारा इस बार ग्यारहवें नंबर का जो खेल महाकुंभ है इसका उद्घाटन किया गया है। खेल महाकुंभ देखिए गुजरात सरकार के द्वारा एनुअली एक स्पोर्ट्स आपके लिए एक कंपटीशन है जिसके माध्यम से क्या किया जाता है कि जो यूथ कोचिंग है या फिजियोथेरेपी जैसे आ, खेल से जुड़े पेशे को अपना सकते हैं। तो इसके मतलब एक तरीके से खेल को बढ़ावा देने के उद्देश्य से इसको आयोजित किया जाता है। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, सीएम है भूपेंद्र पटेल, गवर्नर है आचार्य देवव्रत, चीफ जस्टिस है यहाँ के अरविंद कुमार। गुजरात की सबसे लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है, यानी जो तट रेखा है वो गुजरात की सबसे बड़ी है। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क में है गिर फॉरेस्ट, ब्लैक बक, वांसदा और Gulf Kutch marine national park.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what is the rank of India in the global report digital shopping global investment 2021, और इस रिपोर्ट को लंदन एंड पार्टनर्स ने रिलीज़ किया। इसमें भारत जो रहा है वो दूसरे नंबर पे रहा है। अच्छा, ध्यान रखिएगा, देखिए भारत दूसरे नंबर पे है तो पहले नंबर पे कौन सी कंट्री है? यूएसए, सेकंड पे है इंडिया और तीसरे नंबर पे है चाइना। तो रिपोर्ट से आपसे एक तो फर्स्ट पोजीशन पूछते हैं, एक आपसे इंडिया की पोजीशन पूछेंगे एंड आपसे एक ये क्वेश्चन बन सकता है कि इस रिपोर्ट को जारी किसने किया है, तो उसका नाम भी आप लोग ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है the National Academy of Letters, जिसे कहा जाता है साहित्य अकेडमी ऑफ इंडिया, उन्होंने एक बुक पब्लिश करी जिसका नेम है मॉनसून। ये बुक किसने लिखी है? Who is the author of this book? Answer हो जाएगा यहाँ पे अभय के के द्वारा जो है ये पुस्तक लिखी गई है। तो सिंपली हमें ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, एयर इंडिया के नए चेयरमैन कौन बने हैं? सही आंसर है नटराजन चंद्रशेखरन। अच्छा, एयर इंडिया मतलब ऐसे आप इमेजिन करो कि एयर यानी हवा, कि आप ऐसी कोशिश कर रहे हो या आप ऐसे नाटक भी कर रहे हो कि मैं चाँद पे चला जाऊंगा उड़ के, है ना, आप ऐसे नाटक करके दिखा रहे हो, तो उड़ना मतलब एयर से हम लोग इसको कनेक्ट करेंगे। तो नटराजन चंद्रशेखर को रीअपॉइंट किया गया है इस पोजीशन के लिए। एयर इंडिया की शुरुआत 15 अक्टूबर 1932 को हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है friends, where will India's first centre for world peace be establish? तो भारत का पहला विश्व शांति केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? आंसर है यहाँ पे गुरुग्राम हरियाणा में इसे स्थापित किया जाएगा। तो याद रखेंगे सिर्फ इतना ही। अब इससे देखो होगा क्या कि जो हमारी एंशिएंट नॉलेज है ना, उसको मॉडर्न नॉलेज के साथ में एक तरीके से उसका समन्वय किया जाएगा और जो पीस एजुकेशन है उसका प्रसार किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, where will the BIMSTEC summit 2022 be held? इसका जो आयोजन है वो कोलंबो श्रीलंका में किया जाएगा और ये इसका एडिशन कौन सा रहेगा? ध्यान रखेंगे ये इसका पांचवा एडिशन रहेगा। बिम्स्टेक मतलब होता है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. इसकी शुरुआत 6 जून 1997 को हुई और इसका जो हेडक्वार्टर है वो ढाका बांग्लादेश में है। सात इसके देखिए मेंबर कंट्रीज़ हैं जिसमें है बांग्लादेश, सेकंड नंबर पे है आपका भूटान, फिर है India, Nepal, Sri Lanka, Myanmar and Thailand. तो ये सात हैं बिम्स्टेक के मेंबर कंट्रीज़। नेक्स्ट है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे 2022, ये कब मनाया गया? आंसर है 15 मार्च। तो 15 मार्च को ये सेलिब्रेट होता है। इसका मेन उद्देश्य होता है कि जो कंज्यूमर्स हैं वो अपने राइट्स के बारे में जानें, उनको अपने अधिकारों के बारे में पता हो, उसके लिए उनको जागरूक करना। और इसकी थीम रही इस बार की फेयर डिजिटल फाइनेंस।
अगला क्वेश्चन है friends, who has won the best film award at the BAFTA? तो इस बार देखिए जो बाफ्टा हुई उसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला? सही आंसर हो जाएगी the power of the dog. इसमें अगर हम और अवार्ड्स की बात करते हैं तो बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड है वो किसे मिला? जेन कैम्पियन को मिला। Best actress in a leading role ये गया जॉन स्केलन, और वहीं बेस्ट एक्टर की बात करते हैं विल स्मिथ को मिला। बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का जो अवार्ड है वो एरियाना डेबोस को मिला, और एक्टर की बात करें तो ट्रॉय कोट्सर को मिला। तो ये इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं, देखिए ज़रूर ध्यान रखिएगा, इनमें से कोई सा भी आपके एग्ज़ाम में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which medal has been won by the Indian player Lakshya Sen in the badminton tournament German Open super 300? तो देखिए मैंने आपको अभी पहले बताया था, लेकिन वो क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट तरीके से था कि जर्मन ओपन सुपर 300 का टाइटल किसने जीता। तो आपको याद होगा थाईलैंड के प्लेयर हैं जिन्होंने जीता था, उसमें उन्होंने लक्ष्य सेन को ही डिफीट किया था, तो लक्ष्य सेन ने इसमें सिल्वर मेडल जीता। तो इसी तरीके से आपको देखिए ध्यान रखने हैं क्वेश्चंस को, क्योंकि क्वेश्चन कई बार ऐसा होता है घुमा के पूछ लेते हैं, आंसर उसी में ही छुपा होता है। ये जो टूर्नामेंट हुआ फ्रेंड्स, इसका जो आयोजन है वो जर्मनी में ही किया गया था। अगला क्वेश्चन है, सिप्री के द्वारा जारी इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफ़र रिपोर्ट 2021 के अकॉर्डिंग कौन सी कंट्री है लार्जेस्ट इंपोर्टर ऑफ आर्म्स, यानी हथियारों के सबसे बड़े आयातक के रूप में कौन सा देश टॉप पोजीशन पे रहा है? आंसर हो जाएगा सऊदी अरेबिया और इंडिया। तो यहाँ पे हमारा जो सही आंसर है वो है बोथ सुटेबल। सेकेंड नंबर पे है इजिप्ट और थर्ड नंबर पे है ऑस्ट्रेलिया। इसे जारी किसने किया है? सिप्री। सिप्री की फुल फॉर्म है Stockholm International Peace Research Institute. ठीक है, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है, which has become the largest coal producing company of India? सही आंसर है महानदी कोलफील्ड लिमिटेड, जो कि भारत की सबसे बड़ी कोयला उत्पादक कंपनी बन गई है। इसके बाद है कौन सा स्टेट या यूटी है जिसने लॉन्च किया है इंडिया का पहला digital water data bank aquarium for clean water and water security? तो ये किसने लॉन्च किया है? कर्नाटक की सरकार ने। तो इस एक्वेरियम के माध्यम से देखो क्या होगा, 10 लाख से भी ज़्यादा जो यूथ हैं उनको यहाँ ट्रेनिंग दी जाएगी। किस चीज़ को लेके? वाटर सिक्योरिटी या क्लीन वाटर को लेके।
अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड कॉन्टैक्ट डे यानी विश्व संपर्क दिवस, ये कब मनाया जाता है? 15 मार्च को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Who has become the new chief minister of Punjab? तो पंजाब में आप सभी को पता है अभी चुनाव हुए और यहाँ पे नई सरकार बनी है आम आदमी पार्टी की, और उसके सीएम कौन बने हैं? भगवंत मान। ये पंजाब के 18वें नंबर के चीफ मिनिस्टर बने हैं। भगवंत मान ने रिप्लेस किसे किया है? चरणजीत सिंह चन्नी को। पंजाब में गवर्नर कौन है? तो ये भी याद रखें, बनवारी लाल पुरोहित है पंजाब के गवर्नर। अगला क्वेश्चन है हमारा, where is Asian youth and junior boxing championship 2022 game held? तो फ्रेंड्स, जो एशियाई युवा और जूनियर मुक्केबाजी चैम्पियनशिप है, इसका आयोजन कहाँ पे हुआ? जॉर्डन देश में इसका आयोजन किया गया। इस टूर्नामेंट में अगर हम भारत की तरफ से बात करते हैं, 15 जो है उन्होंने गोल्ड मेडल जीते, 10 सिल्वर मेडल जीते और 14 जो है वो इसमें ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। तो आप देख सकते हैं इंडियन बॉक्सर्स ने 22 मेडल जीते हैं जूनियर में और यूथ कैटेगरी में टोटल 18 मेडल्स जीते। अगला क्वेश्चन है, where will India's first artificial intelligence and robotics technology park be opened? तो ये भारत का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पार्क है और इसे कहाँ खोला जाएगा? बेंगलोर कर्नाटका में जो है वो इसे खोला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेशनल वैक्सीनेशन डे 2022 ये कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, जो राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस है ये मनाया जाता है 16 मार्च को। इस दिन देखिए क्या हुआ था, इस दिन 1995 में भारत में ओरल पोलियो वैक्सीन की पहली खुराक दी गई थी। तो इसी दिन को नेशनल वैक्सीनेशन डे के तौर पर सेलिब्रेट किया जाने लगा और इसकी थीम रही इस बार की वैक्सीन्स वर्क फॉर ऑल। अगला क्वेश्चन है हमारा, junior Asian junior Asian handball championship 2022 में इंडियन वुमेन्स की टीम ने कौन सा मेडल जीता है? सही आंसर है यहाँ पर इंडियन वुमेन्स की टीम ने इसमें गोल्ड मेडल जीता और इन्होंने इसमें डिफीट किससे किया? तो कजाकिस्तान की टीम को भारत की टीम ने जो है वो डिफीट किया और इसमें गोल्ड मेडल जीता। ये जो चैम्पियनशिप हुई इसका जो आयोजन है वो कहाँ पे किया गया? इसका आयोजन किया गया अलमाटी में, जो कि कहाँ पे है? कजाकिस्तान में। अगला क्वेश्चन है, according to the report released by the ministry of health, which state has top in the lowest maternal mortality ratio in India? देखिए सबसे कम मातृ मृत्यु दर में कौन सा राज्य टॉप पे रहा है? तो वो रहा है केरल। यहाँ पे सबसे कम मोर्टेलिटी रेट है। और इसके अलावा देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें सेकंड पे है महाराष्ट्र, उसके बाद है तेलंगाना।
अगला है फिडे चेस ओलंपियाड 2022 गेम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? आंसर हो जाएगा फ्रेंड चेन्नई इंडिया में जो है वो इसका आयोजन किया जाएगा। तो आपको याद रखना है कि जो फिडे चेस ओलंपियाड होंगे ये आपके कहाँ पे होंगे? चेन्नई इंडिया में होंगे। अब देखिए फिडे की बात क्या करते हैं तो फिडे जो कि एक जितने भी चेस के गेम होते हैं वर्ल्ड में उन सभी को फिडे रेगुलेट करता है। इसे हम इंटरनेशनल चेस फेडरेशन या वर्ल्ड चेस फेडरेशन के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना 20 जुलाई 1924 को हुई और इसका हेडक्वार्टर है लॉसेन स्विट्ज़रलैंड में। अगला क्वेश्चन है भारत की पहली मेडिकल सिटी, और इस मेडिकल सिटी को देखिए नाम दिया है इंद्रायणी मेडिसिटी। इसे कहाँ पे जो है वो स्टेबलाइज किया गया? तो ये ओपन किया गया है पुणे महाराष्ट्र में। अब देखिए इसमें क्या होगा, इसमें आपको सभी तरीके की सुविधाएँ यहाँ पर मिल जाएंगी, यानी जो स्पेशल ट्रीटमेंट भी होते हैं उसके लिए आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं होगी। सभी स्पेशल ट्रीटमेंट आपको एक ही जगह पर अवेलेबल होंगे। अगला क्वेश्चन है बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन बने हैं? आंसर है फ्रेंड तपन सिंघल। तो तपन सिंघल बने हैं बजाज एलियांज जनरल इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है union energy minister R K Singh ने कहाँ पर इंडिया का पहला virtual smart grid knowledge centre और इनोवेशन पार्क को इनॉग्रेट किया? फ्रेंड्स जो इसका इनॉग्रेशन है ये कहाँ किया गया? मानेसर हरियाणा में इसको स्थापित किया गया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who has won the title of Miss World 2021? Right answer है फ्रेंड्स पोलैंड की कैरोलिना विलासवका ने जीता है इस बार का मिस वर्ल्ड 2021 का टाइटल। और इसमें इंडिया की तरफ से भी ध्यान रखिएगा मानसा वाराणसी ने इसमें इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट किया। इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो प्यूर्टो रिको में इसका आयोजन किया गया था और ये इसका सेवेंटीथ नंबर का एडिशन हुआ। अगला क्वेश्चन है यूनियन मिनिस्टर रोड, जो रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी जी, उन्होंने वर्ल्ड की advance technology developed green hydrogen fuel cell electric vehicle को लॉन्च किया है। इस इलेक्ट्रिक व्हीकल का नाम क्या है? आंसर हो जाएगा टोयोटो मिराई। तो इस इलेक्ट्रिक व्हीकल का नाम है टोयोटो मिराई। एक और चीज़ पूछ सकते थे कि इसे लॉन्च किसने किया है, तो अब आप आंसर लगाते नितिन गडकरी जी। अगला है इसरो ने सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है solid fuel based booster stage of S S L V. यहाँ हमें बताना है कि कहाँ पे इसका परीक्षण किया गया है।
आंसर है सतीश धवन स्पेस सेंटर, जो कि है आंध्र प्रदेश में। वहाँ पे इसका परीक्षण किया गया है किसके द्वारा? तो राइट आंसर है इसरो के द्वारा। इसरो जो है वो इंडिया की स्पेस एजेंसी है और इसकी शुरुआत 15 अगस्त 1969 में हुई। इसके फाउंडर हैं विक्रम साराभाई। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर, कर्नाटका में और वर्तमान में इसरो के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है एस सोमनाथ। अगला क्वेश्चन है, according to the report released by Bloomberg, what is the position of India in terms of equity market capitalisation? तो इसमें भारत जो है वो कौन से नंबर पे है? भारत की पोजीशन है इसमें पाँचवें नंबर की। टॉप पोजीशन पर है यूएस, सेकंड पे है चाइना और थर्ड पे है जापान। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि इसको ब्लूमबर्ग ने जारी किया है इस रिपोर्ट को। अगला क्वेश्चन है, I F R Asia award 2021 में कौन से बैंक ने Asian bank of the year का पुरस्कार जीता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे बैंक का जो नाम है वो है एक्सिस बैंक। अच्छा, एक्सिस बैंक की स्थापना कब हुई? 1993 में और इसका हेडक्वार्टर जो है वो है मुंबई में। अगला क्वेश्चन है, who has presented a budget of rupees 1.42 lakh crore for Jammu and Kashmir for the financial year 2022-23? तो जम्मू कश्मीर के लिए जो बजट है वो किसने पेश किया है? सही आंसर है फ्रेंड निर्मला सीतारमण, जो कि हैं यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। उन्होंने जम्मू कश्मीर के लिए जो है वो बजट पेश किया। अगला क्वेश्चन है, which has become the most polluted city in the India? तो देखिए अभी एक report I all India winter air quality analysis के नाम से और इसे centre for science and environment ने रिलीज़ किया। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी कौन सी है भारत में? तो वो है गाजियाबाद, जो कि है उत्तर प्रदेश में। अगर हम नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं तो वहाँ पे फरीदाबाद, मानेसर, बागपत, नोएडा ये सब पॉल्यूटेड सिटी हैं। ईस्टर्न रीजन में जो मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है वो है बिहार की सिवान। वेस्ट जोन की बात करते हैं तो वहाँ पे मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है गुजरात की अंकलेश्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where has the S A F F under 18 women's championship 2022 started the sporting event? तो इस खेल का जो आयोजन है वो कहाँ पे शुरू हुआ है? जमशेदपुर, झारखंड में। साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन के एस्टेब्लिशमेंट 1997 में हुई। इसका हेडक्वार्टर है ढाका में और इस फेडरेशन में सात इसकी मेंबर कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और भूटान।
अगला क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने डिक्लेयर किया है कि हर साल जो है कौन से दिन international day to combat Islamophobia celebrate किया जाएगा। तो ये दिन सेलिब्रेट किया जाएगा 15 मार्च को। तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि 15 मार्च को जो international day to combat Islamophobia है इसे सेलिब्रेट किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, who is the author of the book, और बुक का नाम है Soli Sorabjee life and times and authorised biography. तो ये बुक किसने लिखी है? अभिनव चंद्रचूड़ के द्वारा इस बुक को लिखा गया है, जिसका नाम है Soli Sorabjee life and times. अगला क्वेश्चन है friend, where was the fourteenth India Japan annual summit organised? तो चौदहवें जो भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन है कहाँ पे आयोजित किया गया? तो सही आंसर है न्यू दिल्ली इंडिया में, और भारत की तरफ से इसमें नरेंद्र मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, क्लोथिंग ब्रांड कंपनी प्यूमा ने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे अपॉइंट किया है? सही आंसर हो जाएगा जॉर्ज रसेल। तो प्यूमा की स्थापना जो हुई थी वो 1948 में हुई थी। प्यूमा का हेडक्वार्टर अगर हम बात करते हैं तो वो कहाँ पे है? जर्मनी में। अगला क्वेश्चन है, कौन से स्टेट के रेवेन्यू डिपार्टमेंट ने दिशांक एप्लीकेशन को लॉन्च किया फॉर लैंड सर्वे और गेटिंग लैंड डिटेल्स? तो ये जो दिशांक एप्लीकेशन है इसे कर्नाटक की सरकार ने लॉन्च किया है। इसका मेन उद्देश्य यही है देखिए कि लैंड की जो डिटेल्स है कि लैंड किसका है, कौन इसके ऑनर है, इन सभी की जानकारी जो है इस एप्लीकेशन पे मिल जाएगी। नेक्स्ट है, when is ordnance factory day 2022 celebrated? तो ये दिन मनाया जाता है कब? 18 मार्च को ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। 18 मार्च 1802 में यानी 1802 में कोसीपुर कोलकाता में भारत के सबसे पुरानी ऑर्डिनेंस मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री को स्थापित किया गया था और इसी उपलक्ष्य में हर साल ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है thirty first, G D Birla award से किसे सम्मानित किया गया? तो देखिए उनके साइंटिफिक रिसर्च के लिए उनको ये अवार्ड मिला है और ये अवार्ड किसे मिला है? नारायण प्रधान को। तो जी डी बिरला अवार्ड जो मिला है वो नारायण प्रधान को दिया गया है। नेक्स्ट है, according to the global rich list 2022 report, इसे हुरून प्लेटफॉर्म के द्वारा लॉन्च किया गया है। Who has become the richest person in Asia? तो एशिया में जो सबसे रिचेस्ट पर्सन बन गए हैं उनका नाम है मुकेश अंबानी। लेकिन अगर हम वर्ल्ड की बात करते हैं तो पहले नंबर पे है Elon Musk, then Jeff Bezos और फिर है बर्नार्ड अर्नोल्ट।
अगला क्वेश्चन है हमारा, where has the twenty six edition of international film festival started? सही आंसर है तिरुवनंतपुरम, केरल। तो फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का जो छब्बीसवां संस्करण है ये तेलंगाना, केरला में शुरू हुआ। नेक्स्ट है, with which company the Dredging Corporation of India has sign an MOU to build India's first indigenous dredger cruise ship. तो भारत का पहला स्वदेशी ड्रेजर क्रूज जहाज बनाने के लिए कौन सी कंपनी ने ड्रेजिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के साथ में एक एमओयू साइन किया है? फ्रेंड्स, कंपनी का नाम है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने जो ये एमओयू है वो साइन किया है। अगला क्वेश्चन है, where will the thirty six international zoological congress conference be held? इसका जो आयोजन है ये कहाँ पे? न्यू दिल्ली में जो है इसका आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, देखिए बुक है Rahul Bajaj an extraordinary life, ये बुक किसने लिखी है? तो फ्रेंड ये पुस्तक लिखी है गीता पिरामल ने। तो आपको सिंपली ध्यान रखना है, देखिए Rahul Bajaj an extraordinary life ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? गीता पिरामल के द्वारा। अगला क्वेश्चन है हमारा friends, who has become the chief minister of Manipur? Manipur के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो मणिपुर में अभी इलेक्शन हुए और एन बीरेन सिंह यहाँ पे फिर से मुख्यमंत्री के रूप में चुने गए हैं। अगला है, according to the World Happiness Index 2022 what is the rank of India? तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में फ्रेंड्स भारत की जो रैंक रही है कौन सी है? 136 नंबर पे जो है वो भारत रहा है। इसमें अगर हम टॉप कंट्रीज़ की बात करते हैं तो पहले नंबर पे है फिनलैंड, उसके बाद है डेनमार्क और तीसरे नंबर पे है आइसलैंड। अगर हम पाकिस्तान की रैंकिंग की बात करें तो 121 नंबर पे है पाकिस्तान। सबसे लीस्ट यानी सबसे नाखुश देश कौन सा है? तो वो है अफ़गानिस्तान। तो ये दो पॉइंट्स और हम लोगों को याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन बने? सही आंसर है राजेश गोपीनाथन। नेक्स्ट है इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस यानी अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड हर साल 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम रही keep calm, stay wise and be kind. Next है एशिया कप 2022 गेम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इस गेम का जो आयोजन है वो श्रीलंका में किया जाएगा। एशिया कप टूर्नामेंट जो है ना ये हर दो साल के बाद इसका आयोजन किया जाता है।
Which has become the first state in India to launch crop diversification index? तो पहला जो स्टेट बन गया है वो है तेलंगाना, जिसने क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन इंडेक्स को शुरू किया है। तो इसके अनुसार तेलंगाना राज्य में 77 किस्मों की जो फसलें हैं उनको उगाया जाता है और अभी क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के लिए केवल 10 ही क्रॉप्स को चुना गया है। नेक्स्ट है who has become the new CEO of Flipkart health plus. Answer हो जाएगा Prashant Jhaveri. Friend, Flip, Flipkart health plus के जो नए सीईओ बने हैं उनका नाम है प्रशांत झावेरी। अगला है इंडियन कोस्ट गार्ड ने इंट्रोड्यूस इंडक्ट किया है फिफ्थ ऑफशोर पेट्रोल शिप जिसका नाम है सक्षम। इस शिप को किसने बिल्ड किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा ये जो जहाज़ है इसका निर्माण किया गया है। अगला क्वेश्चन है नाइनटीन्थ मार्च 2022 को सीआरपीएफ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस सेलिब्रेट किया? तो इस बार सीआरपीएफ के द्वारा एटी थर्ड नंबर का अपना स्थापना दिवस सेलिब्रेट किया गया है। सीआरपीएफ भारत का देखिए सबसे बड़ा केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल है। इसकी एस्टेब्लिशमेंट 27 जुलाई 1939 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। डायरेक्टर जनरल है कुलदीप सिंह, इंस्पेक्टर जनरल है पी एस रानी से और इसका जो मोटो है सर्विस एंड लॉयल्टी। अगले क्वेश्चन पे बढ़ती हैं, वर्ल्ड स्पैरो डे, तो विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? फ्रेंड 20 मार्च को देखिए सेलिब्रेट होता है विश्व गौरैया दिवस। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है तुर्कमेनिस्तान के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? सही आंसर है सरदार वर्दी मोहम्मदेव, ये तुर्कमेनिस्तान के जो है नए प्रेसिडेंट बने हैं। इसके बाद देखिए इस बार की जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स हुई है इसको किसने जीता है? तो फ्रेंड जो बहरीन ग्रैंड प्रिक्स हुई है ना ये जीती है किसने? चार्ल्स लेक्लर्क ने। तो आपको ध्यान रखना है चार्ल्स लेक्लर्क ने जो है इस बार की बहरीन ग्रैंड प्रिक्स जीती है और इसका आयोजन बहरीन में ही किया गया था। देखिए फ्रेंड फार्मूला वन रेस की बात होती है तो इसके बाद एक सऊदी अरेबियन ग्रैंड प्रिक्स भी हुई, ये किसने जीती? ये मैक्स वर्स्टैपेन ने जीती। देन आपको ध्यान रखना है ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स, ये भी आपकी किसने जीती है? चार्ल्स लेक्लर्क ने। देन आप ध्यान रखिएगा Emilia Romagna grand prix, Emilia Romagna grand prix जीती है मैक्स वर्स्टैपेन ने। Then Miami grand prix हुई, ये भी मैक्स वर्स्टैपेन ने जीती। और अभी रिसेंटली स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स हुई है और ये भी किसने जीती है? मैक्स वर्स्टैपेन ने। तो अभी तक 2022 में ये सभी ग्रैंड प्रिक्स हुई हैं, इनके बारे में ध्यान रखिएगा। अगला है एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो सही आंसर हो जाएगा जय शाह।
When was the International Day for the Elimination of Racial Discrimination observed? तो फ्रेंड्स जो नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये कब मनाया गया? तो ये सेलिब्रेट किया गया है 21 मार्च को। अगला क्वेश्चन है, all India all England open badminton championship में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? सही आंसर है Victor Axelsen. Friend Victor Axelsen ने, और विक्टर एलेक्सन देखिए कौन से देश के हैं ये भी हमें याद रखना है, डेनमार्क के हैं, जिन्होंने इस चैम्पियनशिप में मेन सिंगल का टाइटल जीता है। लेकिन अगर आप लोगों से वुमेन सिंगल का टाइटल पूछ लिया जाए तो जापान की यामागुची ने, यामागुची अकाने ने जो है इसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता। अगला क्वेश्चन है friends, researchers of which country have developed a laser weapon जिसका नाम है realistic klystron amplifier to destroy satellite in space. तो इसमें पूछा गया कि थी स्पेस में सैटेलाइट को डिस्ट्रॉय करने के लिए ये जो वेपन है इसे डेवलप किया है चाइना देश के रिसर्चर्स ने। नेक्स्ट देखिए, where will the military exercise cold response 2022 of the member countries of NATO. तो नाटो के जो मेंबर कंट्रीज़ हैं उनके बीच में एक सैन्य अभ्यास हुआ कोल्ड रिस्पॉन्स, और इसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है नॉर्वे में। तो ये आपको ध्यान रखना है। नाटो की फुल फॉर्म होती है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। 1949 में इसकी स्थापना हुई और इसका हेडक्वार्टर ध्यान रखेंगे ब्रुसेल्स में है। अगला क्वेश्चन है हमारा, which state has become the first state in India to conduct the assembly session. भाई वहाँ पे जो असेंबली सेशन हुआ, असेंबली सेशन मतलब विधानसभा सत्र, बिल्कुल पेपरलेस मोड में हुआ और इन्होंने नेशनल ई विधान एप्लीकेशन का यूज़ किया। ऐसा करने वाला जो पहला स्टेट बना है वो कौन सा है? नागालैंड। तो पूरा जो देखिए असेंबली का सेशन हुआ है ना वो पेपरलेस मोड में किया गया। इसके बाद देखिए, which cricketer has been honoured with the prestigious sport icon 2022 award. ये अवार्ड मालदीव की गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया है, किसे? सही आंसर है सुरेश रैना को। तो सुरेश रैना को जिन्होंने अपने करियर में जो भी अचीवमेंट हासिल करी है उस अचीवमेंट्स के लिए उनको स्पोर्ट्स आइकन से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, when is international forest day यानी अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया गया है? तो ये दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स 21 मार्च को। तो इसका मतलब मेन उद्देश्य देखिए यही है कि वनों के महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करना, और इसकी थीम रही इस बार की forest and sustainable production and consumption. तो थीम के बारे में थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has become the new managing director of Delhi Metro Rail Corporation? सही आंसर है विकास कुमार, जो कि दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के नए प्रबंध निदेशक बने हैं और डॉक्टर मंगू सिंह की जगह पर ये अपॉइंट हुए। इसके बाद है according to celebrity brand valuation report जिसको रिलीज़ किया है डफ एंड फेल्प्स ने, who has become the celebrity with highest brand value in India? तो इस लिस्ट में जो टॉप पोजीशन पर हैं वो हैं विराट कोहली, सेकंड पे हैं रणवीर सिंह एंड थर्ड पे हैं अक्षय कुमार। इसे डफ एंड फेल्प्स के द्वारा रिलीज़ किया गया है जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। अगला क्वेश्चन है फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की नई डायरेक्टर कौन बनी है? सही आंसर है फ्रेंड्स यहाँ पे रेनू सिंह। तो रेनू सिंह नई निदेशक अपॉइंट हुई हैं। International day of drug checking in 2022 कब मनाया जाता है? तो देखिए ये दिन जो है ना हर साल थर्टी फर्स्ट मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। तो लोगों को जो ड्रग्स हैं उनके बारे में एजुकेट किया जाता है, उनके क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं आपकी बॉडी पे, आपकी लाइफ में, तो इसी के बारे में जागरूक किया जाता है इस दिन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, गोवा के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस कौन बने हैं? आंसर है जसपाल सिंह, जो कि गोवा के नए पुलिस महानिदेशक बनी हैं। गोवा की स्थापना 30 मई 1987 को हुई। इसका, इसकी कैपिटल है पणजी, सीएम है प्रमोद सावंत, गवर्नर है पी एस श्रीधरन पिल्लई। अगला क्वेश्चन है, इंडियन एयरफोर्स ने एक नया इनिशिएटिव शुरू किया है जिसका नाम है fleet card fuel on move for refuelling with which Indian Maharatna company. तो कौन सी इंडियन महारत्न कंपनी के साथ में इस पहल को शुरू किया गया है? तो कंपनी का नाम है Indian Oil Corporation Limited. Indian Air Force की स्थापना 8 अक्टूबर 1932 को हुई। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। 8 अक्टूबर को एयरफोर्स डे सेलिब्रेट होता है और चीफ ऑफ एयरफोर्स कौन है? Vivek Ram Chaudhari. Next question है देखिए, which country has top the medal tally of the thirteenth FEZA international para athletics championship? तो इस चैम्पियनशिप में जो मेडल टैली है इसमें बताना है कि कौन सी कंट्री ने टॉप किया है। तो फ्रेंड्स इसमें कोलंबिया देश ने टॉप किया है। उसके बाद देखिए अल्जीरिया है, थाईलैंड है। इसका जो वेन्यू कहाँ पे है? दुबई में इसका आयोजन किया गया। इसका एडिशन रहा थर्टीन्थ नंबर का और भारत जो है वो इसमें आठवें नंबर की पोजीशन पर रहा। अगला क्वेश्चन है, who has been awarded the Stockholm water prize 2022? ये जो प्राइज़ है ये किसे मिला है? विलफ्राइड ब्रुटसर्ट को ये अवार्ड मिला है। और एक तरीके से देखिए इस अवार्ड को नोबेल प्राइज़ ऑफ वाटर के रूप में जाना जाता है, तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा।
अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के नए हेड कोच कौन बने हैं? सही आंसर है फ्रेंड ग्राहम थॉर्पे। तो फ्रेंड्स इंग्लैंड के ये फॉर्मर बैट्समैन हैं ग्राहम थॉर्पे, जो कि अब अफगानिस्तान टीम के नए हेड कोच बन गए हैं। अफगानिस्तान एशिया कॉन्टिनेंट में है, इसकी कैपिटल है काबुल। अफगान अफगानी है यहाँ की currency. India has built a mulberry dam on Kabul river, कौन सी कंट्री में? अफगानिस्तान में। और डूरंड लाइन ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान का इंटरनेशनल बॉर्डर बनाता है। अगला क्वेश्चन है which state government has started Vinay Samarasya Yojana to eradicate untouchability. तो अस्पृश्यता को खत्म करने के लिए विनय समरस्य योजना को शुरू किया है कर्नाटक की सरकार ने। तो देखिए जो विनय समरस्य योजना है ना, इसका नाम विनय नाम के एक तीन साल के दलित लड़के के नाम पे रखा गया था। सितंबर 2021 में देखिए क्या हुआ था कि ये बारिश से बचने के लिए मंदिर में चला गया था, जिसके बाद वहाँ के जो लोग हैं यानी उनके गांव के जो लोग थे उन्होंने उनके परिवार पर पच्चीस हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया था। तो एक तरीके से ये जो अनटचेबिलिटी वाली प्रथा चल रही है इसको समाप्त करने के लिए इस योजना को शुरू किया गया। नेक्स्ट है पेमेंट्स काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरमैन कौन बने हैं? राइट आंसर है हमारा विश्वास पटेल। तो पेमेंट काउंसिल ऑफ इंडिया के जो अध्यक्ष बने हैं उनका नाम है विश्वास पटेल। नेक्स्ट देखिए वरुण एक्सरसाइज है, बताना है कि इंडिया की नेवी और कौन सी कंट्री की नेवी के बीच में वरुण एक्सरसाइज होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रांस। इसका जो एडिशन हुआ है ये ट्वेंटीथ एडिशन हुआ है। कहाँ पे शुरू हुआ है? अरब सी में, यानी अरब सागर में और मेडिटेरियन जो सी है वहाँ पे ये शुरू हुआ है, इसका आप लोग ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है when is Utkal दिवस, जिसे उड़ीसा डे के नाम से भी जानते हैं, ये कब मनाया जाता है? तो उत्कल दिवस सेलिब्रेट होता है फर्स्ट मार्च को। तो उड़ीसा देखिए, हाँ उड़ीसा की जो स्थापना हुई थी ना वो एक अप्रैल 1936 को हुई थी और इसी दिन जो है वो उड़ीसा डे के तौर पर सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है which is become the first state in India to start the scheme of giving personal loan to the prisoners in jail. भाई जेल में जो बंद कैदी हैं उनको पर्सनल लोन की योजना शुरू करने वाला पहला राज्य जो बना है वो है महाराष्ट्र। देखिए इसमें जो जेल में कैदी हैं वो पचास हज़ार रुपये तक का लोन ले सकते हैं, जिसका यूज़ वो अपने जो फैमिली पर्सन है उनकी मदद करने के लिए या फिर जो वकील है उनकी फ़ीस भरने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। अगला है फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में कौन सा राज्य सबसे अधिक हाईएस्ट वेजिटेबल प्रोड्यूसिंग स्टेट रहा? तो वो कौन सा राज्य रहा है? वो है उत्तर प्रदेश। आप देख सकते हैं कि देखिए वेजिटेबल प्रोडक्शन में उत्तर प्रदेश है पहले नंबर पे, वहीं अगर हम फ्रूट प्रोडक्शन की बात करते हैं तो उसमें आंध्र प्रदेश फर्स्ट नंबर पे है।
अगला क्वेश्चन है, फर्स्ट अप्रैल 2022 को आरबीआई के द्वारा कौन सा स्थापना दिवस मनाया जा गया? तो इस बार आरबीआई ने जो है वो एटी, एटी सेवेंथ नंबर का स्थापना दिवस मनाया। आरबीआई की जो स्थापना है फर्स्ट अप्रैल 1935 को हुई। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके गवर्नर है शक्तिकांत दास। अगला क्वेश्चन है, twenty first national para swimming championship 2022 का खिताब किसने जीता? तो इस चैम्पियनशिप का जो टाइटल है वो जीता है महाराष्ट्र ने। तो महाराष्ट्र ने देखिए इसका टाइटल जीता है। इसका आयोजन अच्छा कहाँ पे किया गया था ये भी पूछ सकते हैं, तो उदयपुर राजस्थान में इसको कराया गया। नेक्स्ट है, आईपीएल के इतिहास में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले जो हैं वो गेंदबाज कौन बने हैं? देखिए ये पूरी आईपीएल की हिस्ट्री की बात हो रही है, तो सबसे ज़्यादा जो विकेट लिए हैं वो ड्वेन ब्रावो ने लिए हैं, जो कि चेन्नई सुपर किंग में है और ये ऑलराउंडर प्लेयर हैं। इनके नाम सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड है। तो आप देख सकते हैं ड्वेन ब्रावो ने श्रीलंका के जो फास्ट बॉलर हैं लसित मलिंगा, इनका रिकॉर्ड ब्रेक किया 170 विकेट्स का, और ड्वेन ब्रावो के जो विकेट हो गए हैं 171 हो गए। इसके बाद है देखिए कोर्ट के ऑर्डर्स के फास्ट ट्रांसमिशन के लिए फास्टर नाम से जो सॉफ्टवेयर है इसे लॉन्च किया है एन वी रमना ने, जो कि हैं चीफ जस्टिस हमारे भारत के। और इसकी मदद से क्या होगा, देखिए जो स्टे ऑर्डर्स होते हैं या कोई ऐसा आदेश होता है, कोई भी चीज़ है ना, उसको जल्दी से भेजने में सहायता मिलेगी। अगला है कौन से इंस्टीट्यूट ने national conference on production of bee wax इसे ऑर्गेनाइज किया? इसका जो आयोजन है देखिए national dairy development board Gujarat के द्वारा इसका आयोजन किया गया। इसका मेन उद्देश्य ये है to create awareness about the production of bee wax. भाई जो मधुमक्खी मोम है ना उसके उत्पादन के बारे में जागरूकता पैदा करना। अगला है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर एस राजू। इन्होंने राजेंद्र सिंह गरखाल को सक्सीड किया। ICC women's ODI world cup का टाइटल इस बार किसने जीता है? वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये टाइटल जो है वो इस बार किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया की टीम ने। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने इसमें फाइनल में इंग्लैंड को डिफीट किया। इसका आयोजन न्यूजीलैंड में कराया गया था। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा 100% electric cruise ship Yangtze river three gorge one इसे सक्सेसफुली कंप्लीट किया गया है। इसे कौन सी कंट्री के द्वारा बनाया गया है? तो इसे बनाया है चाइना ने।
नेक्स्ट है वर्ल्ड ऑटिज्म डे। देखिए ऑटिज्म ना एक बीमारी होती है, इसमें जो बच्चा है ना वो उसका जो ब्रेन है वो सही तरीके से डेवलप नहीं हो पाता, तो इसी के बारे में अवेयर किया जाता है। ये हर साल सेकेंड अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। इसकी थीम है inclusive quality education for all. Next है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? तो इसका जो आयोजन है वो कर्नाटका में किया जाएगा। मणिपुर गवर्नमेंट ने कौन सी कंपनी के साथ एमओयू साइन किया है to start a sports digital experience centre? तो इसके लिए मणिपुर की सरकार ने सैमसंग इंडिया के साथ में एक एमओयू साइन किया है। अब मणिपुर में क्या होगा, जो ओलंपियन प्लेयर्स हैं की विभिन्न उपलब्धियों को स्पोर्ट्स डिजिटल एक्सपीरियंस सेंटर में जो है वो डिमॉन्स्ट्रेट किया जाएगा, जिससे लोग जब उनकी उपलब्धियों को देखेंगे ना तो वो भी उससे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होंगे। नेक्स्ट है who has become the new chief of army training command? Answer हो जाएगा S S Mahal. Consumer health care company application है फार्म इजी, और फार्म इजी के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं उनका नाम है आमिर खान। नेक्स्ट है जयनगर जनकपुर रेल सर्विस, इसे शुरू किया गया है आठ साल के बाद। भाई भारत और किस देश के बीच में ये आठ साल के बाद शुरू हुई है? तो राइट आंसर हो जाएगा नेपाल। तो नेपाल के प्रधानमंत्री शेर बहादुर दुए और भारत के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से इस रेल सर्विस को इनॉग्रेट किया। अगला क्वेश्चन है the tiger of Drass captain Anuj Nayyar 23 Kargil hero. ये देखिए फ्रेंड्स बुक का नाम है और इस बुक को किसने लिखा है? तो मीना नैयर और हिम्मत सिंह शेखावत ने इस बुक को लिखा है। तो सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए नैयर से तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे रिलेट हो जाएगा और ये कारगिल हीरो है, मतलब इनके अंदर हिम्मत बहुत ज़्यादा थी, तो हिम्मत से हो गया हिम्मत सिंह शेखावत। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे कंप्लीट हंड्रेड क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। आप लोगों का क्या स्कोर रहा या आप लोगों का कैसा एक्सपीरियंस रहा, ज़रूर मुझसे शेयर करिएगा कमेंट सेक्शन में, और ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए और भी लेके आती रहूँगी। ऐसे ही चैनल को अपना लव एंड सपोर्ट देते रहें। Thank you so much for watching this video.